जस पंजाबी देख दे हुए सारे दर्श का नू मेरे ओलो प्यार भरी सच्छी काल तोड़ा स्वागत प्रोग्रम अजदा मुद्धा देविच मैं तोड़ी होस्ट आश्मिता सारे नू इस फ़र्डे शाम दे प्रोग्रम देविच स्वागत कर देयां आम जिसना तोड़ी कल दे प्रोग्रम दे विच दस्यासी साड़ी लगातार कवरिज पंजाब अलेक्शन नू लेके जारी है अगले पूरे हफ़ते तोड़नाल अलेक्शन दे रलेटेड वकवक टॉपिक से गेस्ट लेके हाजर हो वांगे लाइव प्रोग्रामिंग पूरे अगले हफ़ते त प्रेश करांगे ते जरूर साड़नाल जुड़े हो बड़ अज मैं यूएस दे नाल जुड़ी हुई कुछ चीजां तो अड़नाल डिसकस कुछ चीजां शेयर करना चांदी हैं खास का कि जो युनाइटेड स्टेट्स दे विच वास्दी हुई साड़ी सिख पंजाबी कम साड़ा मिशन हमेशा प्रायोरिटी रहा है कि साड़ी पैचान सिखी सरूप जो साड़ी दस्तार है कि उस दी पैचान किस तरह वड़े वड़े ओदियां तक पहुंचानी है आम लोका तक पहुंचानी है ताके सिखाने खलाफ जो इग्नरेंस, मोटिवेटेड, डिस्क्रि जो डीपली इंग्रेंड एस मुल्क दे फैबरिक दे विच हैगी, बहुत साड़ी देन भी रही है, एस मुल्क दे हिस्ट्री दे विच सौतो वड़ साला तो साड़ी कम्मुनिटी इथे वसदी है, फिर भी इस पैचानली साड़ी स्ट्रॉगल जारी है, जो पैचान दी ग अगे, प्रेजिडेंट देनाल राल के साड़ी सिखा नू कम करंदा मौका मिलदा है, इस तो वड़ा कोई ओनर नहीं, इस तो वड़ी कोई तुसी कहलो सर्विस नहीं, इस कौम दी पैचान दी कॉज नू लाके, आम सु मिनू बहुत खुशी हो रही है, अज इस प्रोग्र कुछ एहो जी खबरा दसांगे कि ए भी एक एहो जा मुद्दा है जेदे विच हले कम बाकी है, हले भी डिस्क्रिमिनेशन, हले भी हेट क्राइम साड़नाल हुने, उन्हा देवारे भी जानकारी तो अड़नाल शेयर करेंगे, बाल लाट स्टार्ट विच गुड़ नूज फरसथ एस तो उन्दसे है, एस मुल्क देवीच प्रेजिदन दमाल के कमकरनदा जेदो मौका मिलदा है, ड़रा खिए बिगएस्ट अनर, जेदो स्टार के अवी जेदो सरिप़िज़ती गाल आंदी है, दसतार देनाल, मिलिटरी देवेच सर्व करना एक तृसी केलो, एक ह यह हो जाएगा जिन्नु लड़के असी लिपता है और इस लड़ाई दे जो लीडर सी ओ आज सानु प्रोग्रम दे विच जॉइन का रहे है मिनु बहुत खुशी हो रही है एक वारी फिर प्रोग्रम दे विच स्वागत कर दे हुए करनल कल्सी जदो वी तुसी सार नाल जूड़ते हो साड़ा जदा के देना आसी we're so proud of the work that you have done पावे तुआडी जो शर्विस रही है अफगानिस्तान दे विच तुसी military दे विच सर्व कीता है जो तुआडी श्ट्रॉगल रही है के तुआडी service तुआडी दस्तार दे नाल होए and ओस लड़ाई करके अज साड़े सिख नौजवान ते जनानिया सर्व कर सकदे United States military दे विच with the turban. अपने articles of faith दे नाल एन इस ट्रॉगल हले भी जारी है of course वक वक जो armed forces दी ब्रांच इन उना दे सारे दे विच एहोजी साड़ी representation हुए एदे ले तुसी हले भी काम करे तौडी organization सेवा जो के खास करके military दे विच veterans नूँ जो military विच सर्व कर चुके है ते आन वाले पीडिया नूँ जो military विच जा रहे है उना नूँ help कर दी है सिखी सरूप दे नालो ना दे हक नूँ protect कर दी है एदले तासी तनवादी है गी तौडे बट आज साड़े विवर्स नू मैं दसना चावांगी जो तौडे नाथ हले टाइटल लिख्या है, designation लिख्या है ओ एक नवी designation है गी नवा ओनर तौडे ओते ते सिखां ओते बिस्टो किता गया है मैंनू बात खुशी हो रही है तो इस नवे ओनर नू लाके इस नवे ओदे नू लाके तो साड़नाल आज जुडे हो So once again, Colonel Kelsey, great to have you. Thanks for joining us. You have recently been appointed by Vice President Kamala Harris as Commissioner of President Biden's Advisory Commission on Asian American Native Hawaiians and Pacific Islanders So it is a very important community Colonel Kelsey, tell us a little bit about this organization सब तो पहले पिल्कुल, पिल्कुल So it's actually the AAPI community or now the AANHPI community community, it's been around for, you know, since for over 100 years now it is only in the last 20 years or so though it's become more politically active so in seeing that and in seeing the issues and the problems that have been presented to our community and the President has established a commission to deal with equity, justice, and opportunity and how to advance that for all of our communities. So that's really the work of the commission is to make sure that equity, justice, and opportunity for the Asian Americans, Native Hawaiian, and Pacific Islanders is addressed. So once again it sounds very broad but जो एस संस्था दा मिशन हैगा, it's very focused to these various minority communities and I see minority कैंदे जरूरा, जिस तरह तुसी के आए, किनने, I mean almost इस मुल्क दी शुरूरात तो किते न किते, इस communities, दे वकफख members involved रेहन, they go all the way back as far as the history of the United States goes and जिस तुसी भी दस रेही, एहो जी commissions, काफी पहले भी presidents तो चल दियाँ आरही है, but this is, there is some additions जो आद की President Biden दी commission which किते गए, tell us about your specific role. You know, I know that you are one of several and my viewers नु एक पिक्चर दिखाना चानिया from the swearing-in ceremony जे थे Vice President Harris तोनु सारे नु इस आदे दे विच वेलकम कारे है, officially तोनु स्वेर इन कारे है, you know, there is a lot of you, but there is very specific mandates जो तोनु सारे नु दे गया है, और कास करके तोनु एक सिक commissioner इस organization, इस गूप दे विच होन दे ना ते, what is your specific mandate? You know, my specific mandate is no different than the charge given to any of the other 23 commissioners. So, essentially, what we have to do is come up with independent recommendations to the president of the United States to advance, again, equity, justice, and opportunity for our communities. And there are actually very focused charges. So, recently in the hate crime attack against a taxi driver just a few weeks ago, you know, we have to, one of our charges is actually to address and end anti-Asian bias, xenophobia, racism, nativism, and look for opportunities for the president of the United States to advance inclusion, belonging, and public awareness of the diversity and accomplishments of the AANHPI community. So, you know, we have an opportunity whenever a hate crime happens to educate the public and look for ways in which we can keep something like that from happening again. But beyond ending anti-Asian racism and bias, we're also charged with looking for policies and programs and initiatives to prevent, report, and respond to and track anti-Asian hate crimes and hate incidents. So, we're always looking for ways in which we can make the situation better. It could have happened anywhere and to anybody. So, we, again, we're tasked with figuring out a way to track these incidents and make sure that they don't happen again. Right. I'm so glad you touched on that because we are covering that later in the show and look resources provide what they should do and report currently or justice land but also it really is a multi-pronged effort. I want to talk to you a little bit more about that about following in your footsteps. Right. Just all there to see back to it's been a long journey. I want to learn about how you got there. Before we go on a quick break, I want to share with viewers a video. This is from the swearing-in ceremony where Vice President Harris officially is commissioned in their leadership role which welcome It's just a short clip of Vice President Harris and the importance of this commission and what goal should be. So let's watch this video and let's watch a short commercial break for that's why it's so important to have you all as the leaders that you are together in this advisory group because the work that you will do is to give us candid feedback I promise you and I invite you that is what we want we want candid feedback we want advice we want to know how the ideas and the decisions that we may make will actually hit the streets all of you are on the ground you are in community you are working you are opinion leaders and so the feedback that you give us as we are thinking about people the feedback you give us will allow us to actually achieve that goal of having impact so I thank you for all that you do every one of you I could just look at you and talk about the work that you have done your entire lives that has been about service in addition to your professions and in addition to the other obligations you have program aaj da muda aaj asi gal karreya jo ground level day to day de which saada sikhhan de khalaf minorities de khalaf hale wii is mulk de which discrimination te hate crime hunde hai recently new york city de eik baut baut de airport de which eik haad sa vaap reya joh sanu kisam di hirani vhi dinda hai ki hale bhi in sanu waad eik new york city var ghe share de which jinnu is milk da melting pot ke haj jan da dunia de kone kone to loki it hai kone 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 कर दो शेर करन दमोका मिले तौर नाल सार्डी अपनी कम्निटी दे मैं कवाँगी इक शाइन इक शाइन इसे प्रिस्ट बैदे एक कमिशने विच खड़ी में बॉच जो जो एक कमिशने दे तौर ते सिलेक्ट किटे गए so please join me in welcoming once again Lieutenant Colonel Kamal Singh Kalzis Colonel Kalzis, welcome back and to see जो था तोड़ी service रही है, of course, उदे ले हमेशा सी तोड़ी इतन्वादियां as a member of the military, जो तोड़ी संस्ता सेवा का मकारी है, नौजवाना ले ते सिख American veterans नू सहुनू नू ता प्रवाइड करन ले, but now, तुसी जो ए माइनौरिटी कमुनिटी हैं, Asian American, Native Hawaiians, Pacific Islanders, एना दे हकन दी भी लड़ाई दे विच तुसी हुन शामिल हो चुके हो, but doing it, you know, strategically, एक वड़े ओदे ते बैके President Biden, देनाल, राल के उनादी Advisory Commission ते, तुसी नू हाई लेवल तो अटाक करें, so it's really great to see that. तुड़ी जो तुसी एस कमिशन बारे जानकारी साइड नाल शेयर किती, you know, एस कमिशन तक पहुंचना, I'm sure there's so many steps जो तुसी लिटे होने हैं, but I want to talk a little bit about some of the more recent stuff. I mean, of course, to bring about the kind of policy changes जो तुसी लाके आयो, जो तुसी सिक्धिस्तार सिक्धी सरूप दी गालां दी है, तुसी तुसी एस कमिशन दी है, but more recently, इस कमिशन दे विच शामिल तुसी किपते गयो, how did that come about? I, you know, honestly, I don't know. मिन विक दिन फोन कॉल आई, वाइज तुसी किते गयो, के, look, काफी लोगा ने सन तेरा ना देता है, आई, के, YOU सुर्वनितखनाओ, नाईएचिस किते वे एको थी का आत्याएच किपने सेवर सेरा Shot सब्यों मेत खभेर मुझते है, कि 迷替 वहाशों को कि आने कर सhमिल लिभरीं स्यいました. प्यों वेट, that I had interest in working for the Biden White House you know I have a tremendous amount of respect for the Biden White House and so they basically they basically made the process easy for me to apply and then become commissioner there was no no guarantee I mean I think thousands of people applied to be the commissioner so you know we're we're lucky all of us are lucky that we have an opportunity to to do something great for our communities and you know once again we have an opportunity to do something great it's not just about the title right you know president White House call I president Biden the Commission to see serve got a minorities Asian Americans mean represent got a but but this has a direct impact on the day-to-day Joe cheese on Sanu Jailia penney Joe experiences a Saudi calm that the whole minority communities new face carnip and they are on the regular I mean of course a CEO's sick the vehicle carangay Jiden all Jeff kate a hats away but you know in the last year and a half Asian Americans Chinese Koreans you know Japanese Filipinos in a new sort of country for Kutaya Jireh in New York City there are so many incidents because you know no covert denial ignorance misinformation galat the family they which Georgia Jireh you know so a Joe grouping haye in Saudi minority communities the in a Saudi no cookie lacking on the Joe purpose I got tell me how that translates into improving the lives on a day to day level casket you the hate crime the gal on the air Angie well I think uh what we have to remember is we guys uh especially those southward uh T carry okay yes uh uh hate crimes have been up against uh Asian Americans uh and minorities in general but or they took uh previous jobs out see we we have to keep those in mind too uh because those previous four years saw a massive increase in uh uh hate crimes and uh anti-Asian bias uh so you know I think what we've seen in the last two years is really just a a continuation of that same hatred um discrimination xenophobia against uh Asian Americans and and many other minority community so the bigger question is right uh yes we understand gay a sariya chicha koriya sari community nam but kikar sade and I think one of the biggest things we can do is we can uh uh not engage in violence right and we need to get our uh local and elected officials involved uh and then you know become a person that can be seated at the table to help make changes possible so gypsy and if that means joining the military or becoming part of the police department or becoming uh a part of your your uh school board uh you know just get involved in the local community become a become a volunteer you know become part of the process um because when you do become a part of the process that's when the community and I'm not just talking our community I mean the larger American community uh sees you um if you don't get involved people won't see you and uh as well as communities the problem they don't understand uh they don't understand who we are uh or what we stand for so uh uh we get out ahead and show people who we are absolutely uh colonel uh you know uh um you know maybe get to positions like you um um you know if someone wants to follow on your footsteps uh get a call from the white house um um well I think you have to you have to focus on service uh you know regardless of what it is that you do to see probably um you know it doesn't matter if you have a college degree or uh if you just graduated high school you know you can still serve your community uh in in many ways possible that may uh you know maybe you can go for a homeless feeding maybe you can help uh clean up the streets uh there is uh service comes in many forms uh so uh my my first advice is k uh you know one get involved in your community uh because they're not just gonna figure out how to get involved and then number two uh serve your community and truly find a way to serve uh and number three um find a a wonderful partner in life that'll allow you to do that uh and so i'm lucky to have a you know wonderful family beautiful wife that uh supports uh all this work so right we we know we we know that your wife is the real rock behind all of your success um so it's always good to hear uh about her and and the support we all are very familiar with that you're very blessed in that regard um lieutenant colonel kamil singh kalsi first of all congratulations um being appointed being getting a call from the white house and being appointed as commissioner of president biden's commission on asian americans and native hawaiians and pacific islanders and uh cud katea kis tana they changes to see the toward the baki cohorts baki commissioners um is or they would they like and they what changes we can all look forward to and thank you again for your service and for your time colonel um have a good rest of your evening you too thank you such a call um it's a good chowdhji break lee ruking but break to bad jisna ton das ray see pelle to keek ahoji story saadha apne share dewech ithe new york city dewech jithe sikhana panjabia da garmanya janda um dunya deik sapt over the airport dewech hui um um iku sikh taxi driver denal share dewech videos to see wekhiyan honi hai um asie dewaare gal karangay but more importantly jadho ehoja koji haadzha waapr da sardi community denal sanu ki karna chai da hai and jo sardi viewers dewech taxi drivers ride share drivers uber flana sanu wekh raya unna de leki resources ki jan kari to anu pata honi chai diya ta ke agar to anal ehoja kuch hundha hai te agge to na hoi te properly odhe lehi to anu justice mili in sari chiza di gal karangay break to us bar sari anda ek bari phir swagat kar deyaan jadho aasi sikh identity di gal kar deyaan sikh pachan di sikh representation di ahm kyun ee juroori banjan da hai ke sardi pachan denal sardi dastar denal sikhhi sroop dewech vade odhaya te sardi representation hoi in fact hirani hundhi hai ee sunke ke new york city dewech jokke ek gaad mannaya janda hai panjabiyaan lehi 9 emigrants lehi ek melting pot keha janda hai new york city noo othe bhi ee hoja hate crimes lagataar hundhe hai and recently ek hate crime ee hoja hoya ajedhikar ke program dewech usi kuchh jankarhi tornaal share karangay kuchh hafte yaan pehle ek sikh dastar denal taxi driver jfk airport jokke new york da bokhut mashhoor bokhut vada airport hai ga uthe sawariyaan chakkan lehi aap di cab ghaad ke cab to bahaar likh lehi and ek individual ne unathe attack kita physically unanu kutteya te dastar denu khichya ashi tornaal video nini share karangay because share tusi video wikhi hoye but in noo share karke koi fayda nini ho na but is video nini lake its hatse nini lake saadhi kaom nini ho ki pata hoona chahi dha taakke aanwal ee sameh de vich paame tussi kese bhi field de vich kam kar deo taxi driver uber driver koi waddi awadhe te bendeo twaadi dastar te attack hale vhi ho sakda hai ees chiz te jankarhi provide karan lehi saadhanal ees program de vich aaj jordhe hai minnu baut khuši ho rih eek ee hoji sansa joh lagataar to do sikh haqqa di gal aandhi hai agge khađke representation dindhe hai khas karke illegal torte te aaj vhi saadhanal program de vich jordhe hai sikh coalition walno asis kor saanun join kare sabto pehle asis taoda program de vich swagat satsriyakal satsriyakal ashmeetha thank you asis jodho vhi tu hai saadhanal jordhe hai bokut vadiyah lagda hai taadhanal gal karke but you know ik paas yun dukh bhi hundha hai ke jadho vhi tusi saadhanal program te aandhe ho saadhi gal koji na koji discrimination koji hate crime koji ee hoji incident baare hundhi hai jede baare sunke frankly surprise feel hundha hai ke aaj di date de vich inni progress to baad ee hoji shahra new york city de vich ee hoji incidents hale vhi ho raha hai um it's it's really haji meitakavangi disturbing before we get into ke aasi ki kuch kar rahe hai haan khas ka ke sikh coalition ki services provide ka rahi hai is the story de vich khas karke i want to talk a little bit about ee ki vaapare hai and ee kinnak frequent hai ga because tusi ispa se deeply involved ho as the senior legal client manager at sikh coalition na ke tusi professional capacity de vich in kama de vich involve ho per thode personal experiences bhi kaafi purane toh is discrimination naal hai ga ahm asees let's talk a little bit about ke ki kuch is incident de vich vaapare hai juroor so ehe jeda haadsha hoya ek dam 9e saal te shuru mohnti hoya jidha tusi kaari se bhi ehe chedha apne community member hai gya taxi driver ne bade saalant toh taxi chila randhe ne new york vich randhe ne ee otan suvere jfk gai si jidha you know na li roj da kam hai roj jai da kam te onna no apnei fair mili ta onna di lane ki se ho orne block kiti hoi si te onna noo fir maranja keha bhi sanulangan do te us bandy na jidha respond ki te se ga loho kafi aggressively si physically si physically wisi taan fir us bandy na kaafi vari kello you know mukke maare dhandi ya chiza kiti hai jfk te airfoortte te naal di naal उनने गंदे लवस भी यूज किते हैं, गंदी तरह कहा, ठर्बन पीपल, तेनाल कहा, भी गो बाक तो यूर कुट्री, अपने इंटीश भापस चाले जाओ, इहे हों तो बाद, जेडे कम्यूनिटी मेंबर ने अपने मिस्टर सिंह कह सकते हैं, जिदे तुसी कहा, अपनी किते हैं, ते सिक कोलेशन ने पिर उननो अपनिया अपनिया असी लीगल सर्विसेज प्रवाइड कितियां भी ताकि जड़ी पॉर्ट अथोरीटी प्लीस दपार्टमेंट है गया, ओहो ए हाथ से एक एक चीज नो सही तरह इंवस्टिगेट करन, सही तरह रिकॉर्ड करन भ किसे नाल नफरत परे, नो मित करे, परी अचीज अधा कैन दिया, सही तरह पिर प्लीस दपार्टमेंट ते सारे ना अंगाल बात कीती, ता उस तो बाद, दसक दिना बाद, इस हाथ से तो जन्मरी 13 नो एक बंदा अरेस्ट किता गया थी ते उन्नों ते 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 ज़ग गया, पहला है असल्ट इन थर्ड दिग्री अस एक राइगा, दूसरा चार्ज है असल्ट इन थर्ड दिग्री ते तीसरा है अगर्वेड़ेद हरास्मेंट इन थे ज़ग दिग्री, तो हून इह केस है जो पॉर्ट सिस्टम दिद्रू जाएगा असीस इते एक बहुत इंपॉर्टन सवाल उठ दा है, of course, जदो असी इन क्राइम्स दी गाल कर देया, आवरिज परसन ले सुनननों वदिया लगदा है के इन चीजां दे खिलाफ प्रोसेकुशन हो रही है, जिस तना तुसी ये चार्ज दसे, के चार्ज रखे गया है, इस assailant दे खिलाफ, बट इरे उते एक और भी चीज बन दी है, regarding the specific discrimination element, जो उसी hate crime दी classification कहने है, उसी पहले भी viewers नाल शेयर किता है, के जिदा, for example, FBI, the hate crime statistics दी report लिक्तल दी है, annually, ओदे वेच, सब तो recent report, सिखा दे खिलाफ, सब तो ज्यादा, proportionate to the population size, सब तो ज्यादा, increase in hate crimes list कर दी है, बट ओ increase तद ही record हो सकता है, अगर एहो जे हाथ से, hate crime दे तौरते, दर्जा दिता जाए, and जो charges दुसी list किते हो, दे विच, hate crime, मैं नहीं सुने, इस चीज नो लेके कोई update, पहले जेड़ा जेड़ा जेड़ा, जेड़ा जेड़ा जेड़ा, जेड़ा जेड जेड़ा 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 जेड देविछ कास करके सिक कोलेशन अवोल इन चीजां देना लगातार दील कर दीया है। You know, how frequent is this? Because once again, सानू लग दाए के अप्मुनिटी ने तरक्की कितीया है। असी political offices and areas देविछ इन्वालव हो रहे हैं। रप्रसंटेशन वदा रहे हैं। You know, एक किसम दी सानू असी कह सक देया, satisfaction हुं देनाल, but clearly, दुझे पासे, this discrimination and these kind of hate crimes, यहले भी काफी काफी कामन है। किने का अप्रेक्वेटली तुसी ना अपने कम देविच रदेविच रदेव? कम देक्वेटली तान अत्र Eck Half-सी का यहां प्रेस रेहिं अपने कशेया, ल eccा चात्तर चाया, तरह रहे हैं। क्यास, विष्णली तद किने कि अहां छुड़ी कि आहां थ Şimdi रहा हैं। जब एक अदन्डाई हाथ सा अधन्डाइबर देना बेलिंगहां वाशिंटन विछ होया जिधे ओन्डे पैसंजर ने भी काफी रेसिस्टी ज़ाइब कितिया उस हाथ से विछ विछ भी अधन्डाइकर नू एट क्राइम तेना चार्ज कितत थे ओवी अजे कोर्ट सिस्टम देख एक ते ते तुछ जान्डाई पया जान्डाई हुए भी कोवेड ते कोवर्ड असर लीगल सिस्टम थे हुए थे कुछ छिजा काफी स्लो जाली है यह एक कुछ तो नू लासवेगेश्विज थे अद्दा हुए यह प्टेस्ट्रियर थे अधन्डाई होया थे एक प वी वी नुवयर्क वी वी काफी बुटल, काफी गंबीर अगात्सा हो ऐसे जथे थे छे टाक्सी टुराइबर ना अटक कीता गया थे पासंजर ने कि उसकेस विच अटाकरे नू प्रिजन भी सज़गा मेले दोशी नू तो एहे राइड आपके सेख देश विच इन्यू योज ते सिर्फ इक पास ही हो रहे हैं आपां कि उसना शेयर काश सेगा ताकि एदाने हाथ से हो तो भुचा रहे हैं जी बिलकुल तुसी परफेक्ट में नू ट्रैंजिशन दिती है बिकास जिते कोई वी समस्या हों दिया है उते होदा हाल भी होंदा है आपां में हो जी डिस्क्रिमिनेशन ने हो जी हेट क्राइम हो रहे है खास कि अगर इसी टैक्सी ड्राइवर्स दे राइड शेयर द्राइवर्स दी गल करिये सिक कोईलिशन ने काफी रीसोर्सेज इनफाट एक अवेंट भी नियॉयोक सिटी दे विच इस चीज नू काउंटर करन ले तयार किते यह भी मैं वियूर्स नाल शेयर करना चाहांगे यह थे कि छोड़े जी ब्रेक ले रुख रहे है सिस किते ना जाओ वियूर्स तुसी भी साड़नाल ऐसे तरह जुड़े रो की रीसोर्सेज की जानकारी खास इंफर्मेशन तौन नू होनी चाहिए ताके तुसी भी एहुज एक क्राइम दा विक्टम ना बनों अगर बंदेओ की तुसी उस तो बाद कर सक्देओ एदेवा साल हो गए सानु इते वास्थे होए यसी इस कंट्री दे फैबरिक दा हिस्सा है गे कंट्रीब्यूटिंग मेंबर्स अव सिसाइटी साधी पैचान पावे वड़े ओदे आंते पहुंची होई है बट हले भी आम जनतां दे हथां दे विच सानु ओहो हेट्रेड ओहो वित्करावेकन नू मिल दा है जे दे खिलाफ अवेरनेस ते प्रॉपर टूल्स करन लें तो अनू हल्प कर सकते हैं जिते एक सिख सरदार दे खिलाफ जो अटैक होया जेफ के एरपोर्ट रीसेंटली ओदे वारें गाल चल रही है अगर तुसी भी टैक्सी या राइड शेर इंडिस्ट्री दे विच कम कर दे हो आम शैद और नाल एहो जी कोई चीज और हो चुकी है शैद तो अनू डर है के आम तो अरनाल हो सकती है एर रीसोर्सस तो अनू हल्प करें ली सिख कोलिशन ने कठे किते हैं ते सारनाल जुड़े हैं असीज को और असीज एक बड़ी फिर प्रोग्रम दे विच तो अनू स्वागत कर देयां लिए विए जो हाथसा होया इस इस दिस्टर्बिंग रइट जिनाने ए वीडियो देखी हुई आरड़ी आरड़ी आर्ड़ी आप अनू पता है के किनी बुरी तना एक सर्दार नू एरपोर्ट दे बार उना दी टैक्सी दे नेरे कुटे आगया उना दी दस्तार ते अनू आरड़ी आनू इस चीज दी खुशी है के उस अटैकर दे खिलाफ लीगल आक्शन शुरू हो चुके है सिक कोलीशने देविच डिरेक्ली इन्वालवड है बर तुसी होर भी काफी चीजां कार रहे हो ताके एहोजी चीजां अगय ना हो नकर हुनी है के उना दे खिलाफ प तुसी स्क्रीन ते वेख सकते हो कुछ डॉक्यमेंट्स एंग्लिश वर्जिन हैगा एवी विवेर्ज ली तुसी पड़ सकते हो पंजाबी दे विच भी एए डॉक्यमेंट तौर ले तियार किता है असी से दे विच की कुछ जानकारी हैगी इदे विच काफी एज़ो एज आजाए बढहत से उकड्यमेंट्स बाइड़ खिर प्रम टी एजा रिष गड्याओ पाँ जो अन्दर रहत ना कर सकते हैं और रीच जाए ना कर सके तौर गोने सकते हैं तौर डरा काफ्या एंडर पाइड़ जा लिच नाए जा टाए ना बारा जानकर सकते है लिच नाए अपने जे थ्वाड़ को डश्काब है ता उनु भी अनु रखो ते अब जदो गड़ीच कोई बेंदा है जा पिक अ कर दियो किसे नू देखो जे पैसंजर इदेफाई हो सकते हैं ते पैसंजर दी देस्टिनेशन में कर लो बफोर गड़ी चलान तो पहला जदो ओ थ्वाड थ्या पैसंजर थार्च भी च्रलान प्राच, प्लवड़ीच पर गड़ीचा पर ड़ीच बहड़ीचत BUT dal झा जए बप्त्स भीचाए जब दैना लिए झालान थावते तो केफाई, देल एट सुन्ञशों राधना था प्लो रु मलतर थांधयी कि nghĩ तेंस सब्सक्राइब है लाय वह जाह न पर बाला रांग, आठड, नहीं पर प्रहु मिल सकतो नोदिय ग़ YEU पर आपने इमिग्रेशन स्टाटस दे बारे लाँ एंफोर्समेंट ना गाल करन भी जरूरत नहीं है ता फिर जरी कंपनी अथवार डीपा में उबर आ लिफ्ट आ चाहां तुसी आप ओनर ऑपरेटरों जाली स्टी या ओहू कंपनी नो नोटिफाइग किता जाए ते उनना जाए ते तुसी आप दे लिफ्ट नो जाए तुसी आप तो बदिया रिसोर्स आप अपा एक दुझे ना शेयर कार सेंगे ओहां लीगल है ता जाए तुसी आप अगार दे लिफ्ट ना अपने ना कोई हाथसा होया तो इसक्रिमिनेशन ना है एट क्राइम दुसी आए टी जानकारी साड़ी ना शेयर किती है के पावे तोड़ा कुछ भी इमिग्रेशन स्टाटिस है कि एथे एचीज समझनी बहुत इमिग्रेशन स्टाटिस ते तोड़ी लॉइंफोर्स्मेंट पुलीस दे नाल नाइन वन दे नाल जो तुसी एगर रिपोर्ट वी दर्ज कर दे होते पुलीस अंदी वी हैगी उनानू इमिग्रेशन दा बतान दी कोई लोड नी हैगी कोई इमिग्रेशन दा लेन देनी हैगा तोड़े नाल अगर कोई वी इस तना दा क्राइम कमिट होया है कोई हाथ सब आपरे तोड़े होते एक चीज दा दूजी देनाल कुछ लेना देनानी हैगा तो तुसी नडर होके लॉड फोर्समेंट नू कॉल कर सकते हो अगर तौनू कोई हले वी हैजिटेशन हैगी सिक कोलेशन दा फोन नमबर जो के उना दा लीगल फोन हेल्प लाइन फोन नमबर हैगा वी स्क्रीन दे लिखिया हुए है सीस कदीकवार यू नो यह हो जी चीजा हों दिया है और लोग का नू इन परसें ए जानकारी जादा एजली अंडरस्टेंडबल एक्सेसिबल लग दिया है सो एदेली सिक कोलेशन एक अवेंट भी रख्या है कल दूपैर नू जे एफ के एरपोर्ट प्लीस अनू एदे वारी भी थोड़ी जानका इंथ हो जाए दो है डाती जह थी आल्टो है तब खी दोल्या काफी एफ के एलपोर्ट गाए जानका फ़ी जानका फ्लाइब काफी भी थाइप्रों है जाकी टोड़ी टैक्सिएर्श धेयर्जा का फू एम राइट बूथ आरव्ण मैंने सी ओननो ओती मिलिया ताकि कि कि अटा ते एक पता हुए भी इड दन दे हाठस न बचा भी होसागा ते उनन पता हुए की करना चीद भी और अट जैए रहा है। देना काफी होरी और देना चीख देना किया रहा है। क्योंकि अभी पता है। काफी इंविक्राइट इम्मिटेश इंडुस्टी विच गाम कारते ने है। सिर्फ एक्स ट्रैवस नीयॉर्क विच वर भी बड़े है। जब फित्पम होवे उननो आपनी लेंगविज स्पिसिफिक रिसॉर्स ते माद मिल सकती है आई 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 उमीद आई भी अजिने भी रिवर्स देनल इह रिसॉर्स इंफर्मेशन शेयर कार संदेया ताकि एसे करिये ताकि कदी किसे नो लगे नापयों बेवास ने रहुना ने किसे ने सुननी नी रहा इनके से गाल दे डार कार रहनों अगे कोई स्टेप नाल जी और वन्स अगर कोई लैंविज दी तौनू हैसितन सी है कि कि तुसी इंग्रिश जाला सकते हो जानकारी ला सकते हो सो कल दूपैर नो जे एफ के एरपोर्ट सेल फोन पार्किंग लॉट दे विच ठल उस ते टाइम वन्स अगैं इंग्जाक लोकेशन बफोर तुसी टर्मिनल्स वाले पासे एंटर कर दे हो सेल फोन लॉट दस साइन पहले आ जानदा है तुसी जानकारी तो आड़े तो डिरेक्ली लाना चांदे किने वजे पहुंच सकते हैं दो मजे ते जे कोई सुनना पया ते नाल बालटिय करना चांदा है तुसी वी क्म्यूनिटी आट सिखकोलेशन.org नो एमेल कर सकते हो और इंपरमेशन ली जे तुसी नाल जुनना चांदे हो कुछा विछा तो चांदे होओ छाहर 15 मच शाल सी वी क्म्यूनिट करना चांदे है तरी त्ता इंप कर तो बधा्ष बाल जह सान। पुछ चांदे हैं अअ हैंघा स्मीून चांदेट ल्undrich में करना सी पर हम एदर आप पी गराब सी। ऑख घृक है सुनना तरिट थी राइड शेर इंडिस्ट्री दे विच कम कर दे है पावे तोर नाल इदा दा कुछ नहीं वाप रहा एचीज इकता साधी सारें दी सांजी प्रॉब्लम हैगी इन्फरमेशन दे नाल हो जानकारी दे नाल तुसी अपने आपने वेदे खिलाफ पर टेक्ट कर सकते हो जुरूर अगर तुनु एहुजी कोई लोड हैगी खास करके लीगल हैप दी तुसी स्क्रीन दे लिखिया हुए फोन नमबर भी नोट कर लो सिक कोलिशन तुनु हल्प करन ले ते आर हैगी आप दे राइस बारे जानकारी पाओ के की चीजा एथ दा कानून तुनु गैरंटी कर दा है जो तुसी सारी रिसोर्स इस हाथ से नु लाके खास करके टाक्सी ते राइट शेर इंडिस्ट्री द्रिवर्स ले कठीकितिया उना दे ले असी तन्वादिया होर जानकारी लेनली, everyone can visit your website as well, sickcoalition.org असीस, have a good rest of your evening and good luck at the event tomorrow. सत्स्रीयकाल सत्स्रीयकाल, thank you जी, एथ ही प्रोग्रम दी समापती कर दें once again, New York City JFK Airport ते हो रहा एक information sharing event सेख taxi driver ते ride share operators ले या किसी ले भी जिनानू एक minority होन दे नाते कदी भी इस field, इस occupation दे विच खत्रा में सूस होया है कोई discrimination जेल नी पर ये, कोई hate crime दे विक्टम बने है तोड़े ले resources परवाइट किते जानगे दो बजे, Saturday afternoon JFK Airport दे सेलफोन लॉट दे विच वते तुसी जाके सी कोलिशन दी तीम दे नालबराख ली गाल कर सक्दियो